आज के इस प्रोटेस्ट में आए हुए सारे लोगों को आईसा के ओर से हम लोगों का सलाम सलाम इसलिए क्योंकि ऐसे कुछ सवाल है जिन सवालों को जब मीडिया सत्ताधरी पार्टी जुटलाने का कोशिश करती है उस समय उन सवालों को उठाना जरूरी है इसलिए जरूरी है क्योंकि ऐसे एक देश में जिस देश में आज 9 अगस्ट है आज से 77 साल पहले इस देश में कुई टिंडी अंग्रेज व भारत छोड़ो इस नारे के साथ लाखो लाख हमारे देश वाशी सड़क पे उत्रे थे अपने आजादी के लिए इस चीज के लिए है कि भारत के लोग अपना फ्यूचर खुद टाय करेंगे अपना सरकार खुद चुनेंगे कौन से नितियों के बतार देश चलेगा ये भारत के लोग टाय करेंगे और इसलिए आजादी का अंदोलन लड़ा गया 77 साल बाद आज ये सवाल उठाना जरूरी है कि जो आजादी के लिए हमारे देश के लोगों ने लड़ा इतने लोगों ने कुर्बानिया दी उस लोकतंत्र को जिन्दा रखना जरी इस देश के लोगों को इतना हक बनता है कि वो वोट कहां पे दे रहे हैं चाहे वो जिसको भी दे चाहे वो सत्ताधरी पार्टी को ही दे या अपोजिशन को दे उनको जानने का हक है कि वो जिसको बोट देना चाहरे हैं गिंती वही हो रही है ये जानने का हक इस देश के आवाम को है और इसलिए इस देश चीवियम का जाना जरूरी है ये ऐसा एक देश है जहां पे हम सब लोगों को पता ही ये सच्चाई है कि जो मौलिक अधिकार एक आजाद देश के नागरिकों को मिलनी थी वो इस देश के जादा तर आवाम को नहीं मिला है अच्छे सरकारी स्कूल में पढ़ना, स्वास्त का अधिकार, जिन्देगी का अधिकार, बिमारी हो तो सरकारी हस्पिटल में इलाज करवाने का अधिकार, एक समान जनक नौकरी का अधिकार, एक आजार देश के नागरिकों के पास यह حक होनी चाहिए थी, लेकिन नहीं है, ये बात सच्चाई है। और अगर नहीं है, तो कौन से ऐसे नीतिया होंगी, कौन सा सरकार चुनके आएगा, जो जनता के प्रति जवाब दे होगा। कौन सा सरकार चुनके आएगा, जो बड़े कॉर्पोरेट्स के प्रति नहीं, जो विदेशी पूजी प्रति नहीं, देश के जनता के प्रति प्रतिवद होगा। ये तायकर्ण का हक हमारे देश के जनता को है। लेकिन इव ये मशीन का जो एक तरीके से ट्राजेडी है। वो ट्राजेडी ये है कि टेकनलोजी के नाम पे देश के जनता से ये हक चिना जा रहा है कि वो जिसको वोट देना चाहते है वहाँ पे वोट जा रहा है कि नहीं ये उनको पता न चले देखिए हमने पुरा चुनाव का प्रक्रिया देखा हम मीडिया में हमारे अंकर्स को सुनते हैं हम लगों को पता है कि जादातर मीडिया, आज की समय में मीडिया के अंकर्स वो खबर नहीं दिखाते, वो हमारा आपका खबर नहीं दिखाते, वो ये नहीं दिखाते कि हर रोज हम लोग, हम आप कैसे जी मर रहे हैं, ये नहीं दिखाते, बिमार पड़े, तो हस्पिटल हमारे लिए हुआ या है कि नहीं वो एंकर तीवी रूम में बैठ के सत्ताधारी पार्टी के प्रचार का काम करती हैं सत्ताधारी पार्टी जो कहता है उनके नेता जो कहते हैं उसको रिपीट करने का काम करती है हमारे देश की मीडिया आज के समय में ये सच्चा आई है हमने चुनाओ के दौरान देखा Election Commission of India जिसको neutral रहना था पूरे चुनाओ प्रक्रिया के दौरान Opposition Leaders को चुप करने का काम Election Commission of India ने किया बार बार रहूल घंदी जैसे नेताओ को नोटिस थमाया गया कि आप ये भाशन नहीं देख सकते आप वो भाशन नहीं दे सकते हम लोगों ने देखा कि नरेंद्र मोदी से लेके अमित शाह सारा Code of Conduct वाइलेक्ट करके धन के नाम पे जाती के नाम पे आर्मी के नाम पे उन्होंने वोट मागा लेकिन एक बार भी रूलिंग पार्टी के नेताओ को नोटिस नहीं पकड़ाया गया हमने देखा कि बंगाल में किस तरीके से चुनाप्रचार का डेट एक दिन आगे बढ़ाया गया जब विद्याशाकर का स्टैचू तोड़ा गया बंगाल में जब भाजपा के लोगों ने वहाँ पे विद्याशाकर के स्टैचू तोड़ा और बंगाल के अंदर लोगों में गुस्सा फुटा उस समय इलेक्शन कमिशन अफ इंडिया चुनाप्रचार का डेट एक दिन आगे कर दिया ताकि ये जो प्रचार है ये जो गुंड़ई भाजपा के लोगों ने किया ये जंगता तक ना जा पाई नरेंद्र मोधी का जिस दिन रैली था वो रैली खतम करवा के ही चुनाप्रचार का दौर खतम कर दिया गया ओपोजिशन को जवाब देने का मौका नहीं दिया गया हमारे पास आज पढ़ने का हक नहीं है इलाज कराने का हक नहीं है ठीक जगा पे रह पाए घर का हक नहीं है स्वास्त का हक नहीं है और जब वोट देके हम तै कर सकते हैं कि ये सारा हक हमको मिले तब हमारे सामने टेकनोलोजी के नाम पे EVM मेशीन पकड़ाया जाता है हम सवाल पूछना चाहते है Election Commission of India इस देश के जंता को जूब क्यों बोल रही है क्यों हमको बोला गया कि EVM मेशीन एक बार अगर बन चाता है तो उसमें उसका प्रोग्रामिंग चेंज नहीं हो सकता जबकि RTI के रिप्लाई कहता है कि EVM मेशीन का प्रोग्रामिंग मतलब आपने वोट दिया और उसके बार वो प्रोग्राम होके दूसरे जगह आपका वोट चला जाएगा यह संबग है यह राइट टो इंफोर्मेशन के बतार जो उस समय खतम नहीं हुआ था जो इंफोर्मेशन मिला यह सामने आया हम पूछना चाहते हैं 56 लाख वोट का जो हिसाब का गरवरी है जो वोट पोल हुआ और जो वोट काउंटेड हुआ इन दोनों में 56 लाख वोट का जो गरवरी है उसका हिसाब इलेक्शन कमिशन अफ इंडिया क्यों नहीं दे रहा है दोस्तों हमको कहा जाता है कि बैलेट में रीगिंग होता था इवियम में रीगिंग नहीं होता है हमने चुनाव प्रक्रिया के दाड़न देखा कि सत्ताधारी पार्टी के लोग दूसरे के वहांने वीडियो में देखा कि दूसरे के वोट जाके वहाँ पर बटन दवार हैं जो वोटर है वो नहीं दे रहा है गुक्रिक रीगिंग ऐसे चीज़ जो बैल आट में भी हो सकता और इविग्ए में भी हो सकता है जो गुंदै करते हैं जो भूट कैप्चर करते हैं उनको अगर छपन फा बैले में भी वह जाके दूसरे के बिहाब पे बटन दवा सकते हैं, लेकिन बैलट में जो आदमी वोट देता है उसको पता रहता है, मैंने यहाँ थपा दिया, तो थपा यहाँ लगा, EVM में हमको आपको पता नहीं है, मैंने यहाँ बटन दवाया, तो मशीन के अंदर कौन सा प्रोग्रेमिंग है, जो प्रोग्रामिंग जो कोड मेरा वोड किसी दूसरे को दे देगा और इसलिए लोग दंत्र को जिंदा रखने के लिए वियम का जाना ज़रूरी है और इसलिए हम लोग मांग करते हैं कि वियम वापस जाए लोग दंत्र में सिर्फ सत्ताधारे भार्टी चुनाओ नहीं रहेगा इसलिए वियम जाए और बैलेट में हम लोग वापस जाए यह इस समय के मांग है इस समय की ज़रूरत है नेशनल दस्तक की आप से गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब दवाएं फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत जरूरी है कि हर ख़वर को शेर करें लाइक करें कमेंट जरूर करें